यहाँ हमें एक ऐसा linear equation बनाना है जिसके इनफाइनाइटली many solutions हों, यानी कि बहुत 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 सारे solutions हों। हमें यहाँ पे equation दी हुई है four times x minus two plus x is equal to five x plus ये ब्लैंक। हमें बताना है कि इस ब्लैंक में हम ऐसा क्या डालें कि ये जो equation यहाँ पे है उसके इनफाइनाइटली असंख्य सॉल्यूशन हो जाए। ये तभी पॉसिबल है जब ये साइड इस साइड के बराबर हो जाए, left hand side right hand side के बराबर हो जाए, चाहे हम कोई भी एक्स डालें। अब ऐसा कैसे हो सकता है? तो खैर वो सोचने से पहले हम पहले इस लेफ्ट हैंड साइड को थोड़ा सिंप्लीफाई कर देते हैं कि एक्चुअली में दिया क्या हुआ है। तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का यूज़ करके मैं फोर को इस एक्स माइनस टू पे डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ, मतलब मैं इसको पूरे से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मुझे मिल जाएगा फोर टाइम्स एक्स होता है four x minus four times two हो जाएगा एट और प्लस एक्स तो ज्यों का त्यों आ ही जाएगा। Four times x plus x हो जाएगा मेरा टोटल फाइव टाइम्स एक्स यानी कि फाइव एक्स और माइनस एट इधर आ जाएगा। अब देखते हैं इधर क्या है, ये है equal to five x plus यहाँ पे हमें ये डब्बा दिया हुआ है। अब इधर भी है फाइव एक्स और इधर भी है फाइव एक्स। हमें चाहिए इनफाइनाइटली many solutions ताकि बहुत हम ताकि कुछ भी हो ये हमेशा इसके बराबर हो। तो वो करने का तो सिर्फ एक ही तरीका है, फाइव एक्स दोनों साइड ऑलरेडी है ही, इधर माइनस एट है तो इधर भी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ माइनस एट, नेगेटिव एट। तो इससे ये हो जाएगा फाइव एक्स प्लस और माइनस मिलके माइनस हो जाएगा तो ये माइनस एट हो जाएगा और इधर तो फाइव एक्स माइनस एट था ही, फाइव एक्स सॉरी और इधर फाइव एक्स माइनस एट तो था ही, फाइव एक्स माइनस एट दोनों एकदम एक जैसे हो गए तो ये हमेशा बराबर होंगे क्योंकि अगर मैं दोनों साइड से फाइव एक्स सब्ट्रैक्ट भी करता हूँ minus five x minus five x तो ये और ये कैंसिल, ये और ये कैंसिल, इधर बच गया नेगेटिव एट और इधर बच गया नेगेटिव एट। आप x कुछ भी रखिए ये तो हमेशा ट्रू होंगे ही। तो इस केस में अगर मैं इस डब्बे में माइनस एट डाल देता हूँ तो ये मेरा हमेशा इनफाइनाइटली many सॉल्यूशन देगा, बहुत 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 ज़्यादा सॉल्यूशन।